Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 तो आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आप सभी के लिए बिग अपडेट्स है, बिग ब्रेकिंग न्यूज है सभी के लिए। जी हाँ, झारखंड के सभी स्टूडेंट्स, युवा अभ्यर्थी के साथ साथ सभी आम नागरिकों के लिए भी कि भारत निर्वाचन आयोग, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होने वाली है तीन बजकर तीस मिनट पे, जहां पर महाराष्ट्र और झारखंड विधानसभा चुनाव तारीखों की घोषणा होनी है। यानी आज से झारखंड में आचार संहिता लागू हो जाएगी। झारखंड में चुनाव आचार संहिता आज से लागू हो जाएगी। अब क्या होगा, कुछ जो कि अपकमिंग कह सकते हैं और मोस्ट वेटेड का सिचुएशन बन रही थी JET को लेकर, JET सिलेबस का क्या होगा, सहायक आचार्य भर्ती जो कि सुप्रीम कोर्ट में अभी लंबित है, इसमें नियुक्ति का क्या होगा, JET झारखंड एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए जो कि झारखंड पात्रता परीक्षा होनी थी उसका क्या होगा, JSSC CGL एग्जाम्स को लेकर स्टूडेंट्स अभी भी सत्याग्रह पे बैठे हैं, इनका क्या होगा, कैंसिल होगा या इनको नियुक्ति दी जाएगी, इन सभी मुद्दों पे आज बात करेंगे। तो चलिए पहले इस नोटिस को देख लेते हैं। ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का नोटिस है और 15 अक्टूबर आज ही का नोटिस है। यहाँ पे मीडिया इन्विटेशन, मीडिया को इन्वाइट किया गया है। ये मीडिया इन्विटेशन है, dear sir madam, you are cordially invited to cover the following events. इस इवेंट्स को कवर करने के लिए बुलाया जा रहा है। क्या इवेंट्स है? Press conference, press conference by Election Commission of India to announce, to announce the schedule for general election to Legislative Assembly of Maharashtra and Jharkhand. यानी महाराष्ट्र और झारखंड के विधानसभा चुनाव के शेड्यूल के लिए कब कब होगा इसकी घोषणा के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस है। और टाइम कब है? 15 अक्टूबर ट्यूसडे 3:30 पी एम ऑनवर्ड। और कहाँ पर होना है? आपका विज्ञान भवन न्यू दिल्ली में होना है। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस 3:30 में होगी, इसी के साथ ही यहाँ पर आचार संहिता लागू हो जाएगी। तो क्या होगा JET का, सभी मुद्दों पे बात करते हैं। तो देखिए, JET, ए, को लेकर उम्मीद बनी थी कल कैबिनेट में JET का सिलेबस पास हो जाएगा, लेकिन JET के मुद्दे पर कोई चर्चा ही नहीं हुई, सिलेबस का कोई वहाँ पर इस प्रकार का मॉडल आया ही नहीं था। तो JET अब संभव नहीं है, JET का एग्ज़ाम अब नहीं होगा। अब अगली सरकार में ये सरकार अगर वापस आती है तो फिर देखिए हो सकता है जल्दी एग्ज़ाम हो, अगर दूसरी सरकार आती है फिर पता नहीं उनका क्या होगा मन, किस तरीके से वो आगे काम करेंगे, वो उन पर डिपेंड करेगा। सहायक आचार्य भी पेंडिंग, क्योंकि नियुक्ति प्रक्रिया में अब ज्वाइनिंग नहीं दिया जाएगा, है ना। नियुक्ति सहायक जो भी आचार संहिता लागू हो जाता है, ये भले ही वैकेंसी पुरानी है, लेकिन आचार संहिता के बीच में ज्वाइनिंग लेटर नहीं दिया जाएगा। अब सुप्रीम कोर्ट जो भी डिसीजन दे, लेकिन इनको नियुक्ति अब चुनाव प्रक्रिया संपन्न होने के बाद ही मिलेगी, नई सरकार में ही मिलेगी, चाहे वो सरकार जेएमएम की बने या बीजेपी की बने, क्योंकि मामला सुप्रीम कोर्ट में है। अगर 10 दिन के बाद भी वहाँ से डिसीजन आ जाता है तो भी अभी नियुक्ति प्रक्रिया संपन्न नहीं हो पाए, क्योंकि अभी नियुक्तियाँ नहीं दी जाएगी इस दौर में, इस बीच में जब तक आचार संहिता लागू है। JET एग्जाम भी चला गया, पोस्टपोन्ड हो गया। JSSC CGL को कैंसिल करने के मूड में सरकार नहीं थी, उनका रिजल्ट जारी करके नियुक्ति देने का के प्रयास में थी, लेकिन वो भी अब नहीं होगा, ना नियुक्ति मिलेगी ना ही एग्जाम कैंसिल होगा, यानी वो भी बीच में पेंडुलम की तरह झूलता रह जाएगा। सब कुछ ऐसे ही प्लानिंग धरा का धरा रह गया और आगे इन सभी मैटर्स पे कुछ भी डिसीजन नहीं होना है। तो फिलहाल ये बिग अपडेट्स थी आप सभी के लिए, और कह सकते हैं कि बैड न्यूज भी कहेंगे, इस स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बैड न्यूज था। लेकिन चलिए लेट्स होप आगे क्या होता है, आपके हाथ में है अगला चुनाव। चुनाव में आप कह सकते हैं आपको क्या लगता है उस प्रकार से आप डिसीजन लें ताकि आपका भविष्य इस प्रकार के अंधकार में ना जाए, ठीक है। और बहुत सारे कह सकते हैं कि सरकारें आती हैं जाती है, लेकिन जो होता है ना कि हर एक सरकार के कह सकते हैं मेन उनके सामने युवा वर्ग दिखना चाहिए। आप ऐसे सरकारों को चुनें, ऐसे सरकारों के लिए आप कह सकते हैं कि ए, सोच को रखना है कि जो युवा वर्ग को आगे लेकर चलेगा, हम लोग वैसे ही सरकार को चुनेंगे ताकि इस प्रकार का दिन देखना ना पड़े। यहाँ जितनी भी सरकारें बनी हो सभी एक ही थाली के चट्टे बट, बीजेपी हो जेएमएम हो, सबने युवाओं को छलने का काम किया है। और जो भोले भाले ग्रामीण जनता है उसको अलग-अलग योजनाओं के माध्यम से उनका वोट हासिल कर लेते हैं और युवा वर्ग को ऐसे ही छोड़ देते हैं। आप ऐसे ही रोड में स्ट्राइक करें, प्रोटेस्ट करें, कोई भी इनको फ़र्क नहीं पड़ता है। तो ये बड़ा कह सकते हैं कि सिचुएशन ख़राब है। और युवाओं के लिए अब आप समझ जाइए कि झारखंड में आने वाले तीन साल, झारखंड में आने वाले तीन साल तक अब आप वैकेंसी के लिए सो जाना है, है ना, शांत रहना है। अभी जिस प्रकार लगातार वैकेंसी जा रही थी वो अब नहीं आएगी, चाहे वो जेएमएम वापस आए चाहे बीजेपी आए, क्योंकि सरकारों का ये पैटर्न हो गया, तीन साल आराम करेंगे, चौथा साल से थोड़ा सुगबुगाहट तेज होगा और पांचवा साल में वैकेंसी पूरा निकालेंगे और सबको कोर्ट केस में इधर उधर फंसा के रख देंगे, फिर आचार संहिता लागू हो जाएगी। यही प्रक्रिया चल रही है, उसी में दो चार वैकेंसी क्लियर हो जाएगी। तो यही प्रक्रिया चलने वाला है आगे। तो सभी योजनाएँ, सभी प्लानिंग जो था, स्टूडेंट्स जो सोच रहे थे कि JET क्वालिफाई कर लेंगे, टीचर बन जाएंगे, सहायक आचार्य का रिजल्ट आएगा, टीचर बन जाएंगे, JET क्वालिफाई कर लेंगे, असिस्टेंट प्रोफेसर बन जाएंगे, JSSC CGL पास करेंगे, अधिकारी बन जाएंगे, उन सब का सपना चकना चूर हो गया। चुनाव आचार संहिता लगने के साथ ही अब आप वोट के माध्यम से अपने प्रतिक्रिया को दे सकते हैं, जो भी आपको लगे, है ना। तो चलिए इस वीडियो में इतना है, बहुत जल्द मिलते हैं एक नए अपडेट के साथ after three thirty P M. Thank you.